हाई फ्रेंज आज हम यहाँ पे क्रिस्मस डेकोरेशन के लिए और्नामेंड बनाएंगे इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 4 इंच का प्लास्टिक का रिंग लिया है आप यहाँ पर प्लास्टिक रिंग के बजाए मेटल का रिंग भी यूज कर सकते है और यहाँ पर टू एंद हांफ मेटर का हुआइट एंड रेड कलर का एक एक पीस कॉड लिया है फ्रेंट अगर आप प्लास्टिक रिंग खरीदना चाहते हैं तो मैंने प्लास्टिक रिंग के बारे में सब कुछ जो है, बास्केट के वीडियो में पुरा बताया है, फ्रेंस. रेड और भायट कलर कोड को जला कर जाइंट करके लेना है और उसके बाद काड को इस तरह से रिंग पे फिक्स करके लेना है. फ्रेंस मैं यहाँ पे 50 ग्राम ग्रीन कलर मतका बीर्ष ले रहे हальную हैं, आप चाहसे होते हैं, यहाँ पे वाइट ऐल का कोड है अब यहाँ उसमें एक ग्रीन ग्रीन कलर मतका बीर्ष लालना है उसके बाद दोनों कॉर्ड को लेकर नीचे से उपर की तरफ व्रैप करना है फ्रेंड्स व्रैप करते वक्त एक जैसा कॉर्ड को पकड़ना बहुत जरूरी है और उसके बाद टाइट भी कर लेजिए अब यहाँ पर फिर से वाइट कलर कॉर्ड में एक ग्रीन कलर मटका बीज डालना है और उसके बाद सेम व्रैपिंग करना है फ्रेंड्स कॉर्ड को नीचे उपर की तरफ लेना है दोनों कॉर्ड को एक साथ इसी तरह से व्रैप करना है फ्रेंड्स देखें अब यहाँ पर फिर से वाइट कलर कॉर्ड में ग्रीन कलर का मटका बीज डालना है सिंगल कॉर्ड में मटका बीज डालना है और डबल कॉर्ड से रिंग पर व्रैप करना है मेरे यहाँ पर एक राउन बीज डाल का व्रैपिंग कंप्रिट हो चुका है अब यहाँ पर सिंपल सा व्रैप करना है जैसे व्रैप किया था वैसे व्रैप करना है लेकिन बिना बीज के व्रैप करना है अब यहाँ पे उपर का जो कौड है वो जितना चाहिए आपको लंबाई में उतना रखके बाकि एक्स्ट्रा कौड को कट कर देना है अब यहाँ पे एक ग्रीन कलर का मटका भी लेना है और डबल कौड में इस तरह से डालना है अब यहाँ पे कौड को जला कर दोनों कौड को जॉइंट कर देना है यह हैंग करने के लिए फ्रेंट्स मैं यहाँ पे 12 संटिमीटर का सैटन रिबन ले रहे हूँ रेड कलर का रिबन को हैंगिंग कौड की नीचे से लेना है और उसके उपर एक छोटा सा नॉट डालना है इस तरह से उसे टाइट कर लेना है नॉट को उसके बाद और एक नॉट डालना है फ्रेंट्स इस नॉट को टाइट नहीं करना है थोड़ा गया प्रकना है और उसके बाद रिबन को उपर से नीचे की तरव इस तरह से खीच के लेना है दोनों तरफ इसी तरह करना है फ्रेंट्स उपर से रिबन को खीचते हुए, नौट को टाइट कर लेना है अब यहाँ पर आप नीचे और उपर खीच कर अराम से सेट कर सकते हैं प्रेंट्स मैं यहाँ पर रेड एंड ग्रीन वाइट कलर का तीन मटका बीट ले रहे हूँ तीनों बीट्स को इस तरह से डबल कॉर्ड में डाल लेना है मेरे हाँ पर क्रिस्मस डेकोरेशन के लिए सुन्दर सा ओर्नामेंट रेडी हो चुका है फ्रेंट्स आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेर और कॉमेंट जरूर कीजे फ्रेंट्स अगर आप मेरे चानल पर ऐसे ही नया नया वीडियो देखते रहना चाते तो चानल को सब्सक्राइब भी कर लिजी अगर आप प्लास्टिक रिंग खरीदना चाते और उसके बारे में जानना चाते तो एंट स्क्रीन में जो मैंने वीडियो दिया है उस वीडियो को आप पूरा देख लीजी